A special thanks to Ganesh Automobile Kolkata near Garia station. Check description for more information. नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शोभिक और आप सभी का स्वागत है राइडिंग मशीन की एक नई फ्रेश कमाल वीडियो में। आज मैं लेके आ गया हूँ Hero Splendor Plus 2022 मॉडल। यहाँ पे आपको इंजन कट ऑफ सेंसर देखने को मिलता है, साथ में ये दोस्तों एफआई इंजन है जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया बात है। यहाँ पे आप लोग हेडलाइट देख सकते हो, स्क्वायर डिज़ाइन में जैसे पहले से आता था वैसे ही यहाँ पे है। विजुअली आपको कुछ ज़्यादा चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पे एलॉय व्हील आपको देखने को मिलता है, साथ में आपको 80 100 18 सेक्शन की टायर देखने को मिलता है, मतलब व्हील आपको यहाँ पे 18 इंच का दिया गया है जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। ट्यूबलेस टायर भी आपको देखने को मिलता है। हॉर्न भी यहाँ पे सिंगल देखने को मिलता है। इंजन की पोजीशन दोस्तों थोड़ा सा अलग है बाकी सारे बाइक जो आपको मार्केट में देखने को मिलता है, लाइंग पोजीशन पे है। और यहाँ पे दोस्तों एफआई और पावर स्टार्ट की ब्रांडिंग भी आपको देखने को मिलता है। और जिस तरीके से यहाँ पे इंजन लाइंग पोजीशन पे है तो वहाँ पे मड स्प्लैशेस होने की चांसेस बढ़ जाता है, तो यहाँ पे मड गार्ड लगाना काफ़ी ज़्यादा मैंडेटरी बन जाता है। दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हो राइडर फुट पे यहाँ पे फ्लेक्सिबल है, तो वाइब्रेशन वगैरह आपको थोड़ा बहुत कम फील होगा। किक स्टार्ट भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। आई थ्री एस का पावर स्टार्ट भी दिया गया है, मतलब ऑटो स्टार्ट ऑन ऑफ वाला स्विच यहाँ पे मिलता है आपको। साइलेंसर भी आप लोग देख सकते हो ओल्ड स्कूल विंटेज स्टाइल में आपको मिलता है, बहुत ही लॉन्ग है। और यहाँ पे आपको क्रोम में हीट शील्ड भी देखने को मिलता है जो कि काफ़ी ज़्यादा कॉन्ट्रास्ट क्रिएट करता है ब्लैक कलर के साथ खास करके। दोस्तों यहाँ पे आपको स्प्रिंग लोडेड सस्पेंशन देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको कोई भी गैस चार्ज सस्पेंशन नहीं दिया गया है, देना चाहिए था क्योंकि यहाँ पे प्राइस वगैरह बहुत ही ज़्यादा बढ़ गया है। दोस्तों रेयर टायर की बात करें तो रेयर आपको मिल जाता है 80 100 सेक्शन की टायर। यहाँ पे भी आपको 18 इंच की व्हील देखने को मिलता है। रेयर प्रोफाइल आप लोग देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा बॉक्सी टाइप की यहाँ पे रेयर टेल लैम्प और यहाँ पे इंडिकेटर्स भी देखने को मिलता है। तो जैसा पहले मिलता था वैसा ही यहाँ पे है, कुछ भी यहाँ पे विजुअली चेंजेस नहीं किया गया है। मडगार्ड भी आपको काफ़ी बड़े साइज का देखने को मिलता है। गाइज आपको यहाँ पे चेन कवर देखने को मिलता है, मतलब यहाँ पे मेंटेनेंस फ्री चेन है। तो यहाँ पे दोस्तों काफ़ी बढ़िया बन जाता है इस प्राइस सेगमेंट में। और दोस्तों यहाँ पे आपको सारी गार्ड भी कंपनी से प्री फिटेड देखने को मिलता है। स्प्लेंडर प्लस की बैजिंग आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। साथ में दोस्तों आपको हिल एंड टो शिफ्टर भी दिया गया है, बट आप इसको ओनली टो शिफ्टर की तरह यूज नहीं कर पाएंगे। दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हो स्विच वगैरह दिया गया है side stand engine cut off sensor की, जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया बात है। और दोस्तों यहाँ पे ये 97.2 सीसी की इंजन होते हुए भी यहाँ पे एफआई प्रोवाइड करा गया है हीरो की तरफ से, जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। इंजन की पावर आपको मिल जाता है 7.91 bhp की और 8.05 एनएम की टॉर्क आपको देखने को मिलता है। फ्रंट और रियर में आपको 130 mm की ड्रम ब्रेक ही देखने को मिलता है, साथ में कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम भी दिया गया है। ग्राउंड क्लियरेंस आपको मिल जाता है 165 mm की, जो कि मोर देन सफिशियंट है इंडियन रोड्स के लिए। और यहाँ पे दोस्तों आप लोग कलर देख सकते हो, टैंक के ऊपर सिल्वर में हीरो की बैजिंग देखने को मिलता है। सीट हाइट आपको 785 mm की दिया गया है और कीज भी आपको कुछ ऐसा देखने को मिलता है। जैसे पहले आपको मिलता था वैसा ही कुछ यहाँ पे एनालॉग सेटअप दिया गया है, कोई भी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर यहाँ पे नहीं दिया गया है। Side Stand के लिए आपको यहाँ पे इंडिकेटर देखने को मिलता है, इंजन मैलफंक्शन वगैरह दिया गया है। आई थ्री एस की लाइट भी आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, काफ़ी ज़्यादा बेसिक सा ही है। राइट साइड में आप लोग देख सकते हो रियर व्यू मिरर के साथ साथ आपको आई थ्री एस की बटन भी देखने को मिलता है, साथ में पावर स्टार्ट वाला बटन भी आपको यहाँ पे दिया गया है, जो कि ठीक ठाक सा ही है, बेसिक सा है जैसे कि होना चाहिए। लेफ्ट साइड की बात करें तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कोई भी पस लाइट आपको नहीं दिया गया है। अपर डिपर वाला स्विच है, इंडिकेटर है और हॉर्न का बटन भी आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। टैंक कैपेसिटी यहाँ पे 9.8 लीटर की है, जो कि ठीक ठाक सा ही है। 97.2 सीसी में आपको क्या ही टैंक कैपेसिटी चाहिए इससे ज़्यादा। दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हो राइडर व्यू आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। टैंक काफ़ी ज़्यादा कॉम्पैक्ट साइज़ की है, जैसे कि पहले से ही आता था। दोस्तों यहाँ पे सीट की बात करें तो सीट काफ़ी ज़्यादा वाइड है, दो से तीन जन काफ़ी आराम से यहाँ पे बैठ पाएंगे। यहाँ पे सीट की कुशनिंग काफ़ी ज़्यादा सॉफ्टर साइड पे है। रेयर ग्रैब रेल के साथ साथ आपको मिल जाता है लगेज कैरियर, तो ये काफ़ी ज़्यादा कन्वीनियंट बन जाता है जो लोग चीज़ें वगैरह कैरी करते हैं। तो अभी सुन लेते हैं इसकी एग्जॉस्ट नोट और हॉर्न। और गाइज इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के साइड में आपको मिल जाता है यूएसबी चार्जिंग सॉकेट, जो कि वाटर प्रूफिंग कैप के साथ ही आता है, जो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया ऑप्शन बन जाता है। आप लोग बस अपनी फ़ोन होल्डर को लगाइए और साथ में चार्जिंग की कोई भी टेंशन आपको देखने को नहीं मिलेगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया ऑप्शन है जो लोग डिलीवरी की काम वगैरह करते हैं या जीपीएस माउंट करके आप कहीं घूमना चाहते हो। दोस्तों Kolkata में इसकी On Road Price आज के टाइम पे है 86,700 अप्रॉक्स। शोरूम टू शोरूम थोड़ा बहुत वेरी करेगा। अगर आप लोग Ganesh Automobile से लेते हो आपको 4 लीटर पेट्रोल हेलमेट के साथ गाड़ी के कवर भी फ्री में देखने को मिलेगा। बस आपको गाड़ी बुक करने के टाइम मेरी चैनल के नाम बताना पड़ेगा, तो आपको ये सारा फैसिलिटी देखने को मिलेगा। दोस्तों वीडियो अगर यहाँ तक देख लिया तो वीडियो को LIKE और SHARE ज़रूर कर दीजिए। अगर आपका कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप लोग मुझे ज़रूर कॉमेंट कीजिए और ऐसी बाइक रिलेटेड इंटरेस्टिंग वीडियोज़ देखने के लिए चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकॉन दबा के ऑल कर दीजिए। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वाली वीडियो में। Till then stay safe and keep riding.